Hello everyone, welcome to Education Rise. देखिए, इंग्लिश का एग्जाम चूंकि अपना सबसे पहले है, चार तारीख से एग्जाम शुरू हो रहे हैं, उसमें सबसे पहला पेपर इंग्लिश का है। तो इंग्लिश में चैप्टर वाइज आज से करते हैं स्टार्ट। बिल्कुल आ, सारे के सारे क्वेश्चन जो ब्लूप्रिंट के हिसाब से आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। और चूंकि आपका जो प्रो सेक्शन है, है ना, फ्लेमिंगो बुक का, तो उसमें से किसी भी चैप्टर से एक गद्यांश आएगा, उसमें से छः ऑब्जेक्टिव आएंगे, ठीक है। उसके बाद में उसमें से दो प्रश्न आएंगे लघुत्तरात्मक और एक प्रश्न आएगा बड़ा। तो ये किस चैप्टर से आएंगे इसका कोई तय नहीं है, वो किसी भी चैप्टर से आ सकते हैं। तो हम तो चैप्टर वाइज शुरू करेंगे। आप देखेंगे यहाँ पे डे फर्स्ट है और डे फर्स्ट में अपना पहला चैप्टर है the last lesson, और इस लास्ट लेसन से अकॉर्डिंग टू ब्लूप्रिंट हम कंप्लीटली तैयारी करने करनी स्टार्ट कर रहे हैं। तो इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के भी करेंगे, साथ ही साथ इसमें जो प्रश्न है लघुत्तरात्मक छोटे बड़े वो भी करेंगे, और इसका जो सारांश रूप में एक बार हल्का सा अपन जान लेंगे ये चैप्टर किस चीज़ के बारे में, तो प्रश्न का आंसर देने में आपको इजी, थोड़ा सा इजी रहेगा, सुविधा रहेगी। तो आइए करते हैं स्टार्ट, और एक एक करके आपको आंसर देते जाना है जो जो प्रश्न का आंसर आपको आता है। हल्का सा थोड़ा सा जान लेते हैं, बिल्कुल जस्ट ओनली वन मिनट में इसकी समरी जो है लेसन की उसके बारे में जान लेते हैं, और ये लेसन कैसे लिखा गया, किसने लिखा, कहाँ पे लिखा, क्या परिस्थितियाँ थी उसके बारे में। तो लिखा हुआ है कि the last lesson, आप देख रहे हैं चैप्टर जो फर्स्ट है ना, इसका नाम है the last lesson. और चूंकि यहां से भी प्रश्न बन सकता है कि what is the significance of the last lesson, मतलब ये लास्ट लेसन टाइटल जो दिया है ना, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, ये क्यों लास्ट लेसन क्यों दिया। तो एक्चुअली ये फ्रेंच भाषा का अंतिम अध्याय था जो एम हैमेल के द्वारा बच्चों को दिया गया था, इसलिए नाम था इसका last lesson. Written by Alphonse Daudet. तो राइटर कौन है, पहला प्रश्न आ सकता है यहां से, तो राइटर है Alphonse Daudet. Tells the story of a young boy named Franz and his final French lesson in Alsace after it is annexed by Prussia. तो ये जो चैप्टर है इसमें एक लड़के का उल्लेख आएगा जिसका नाम है फ्रेंच। तो इस फ्रेंच के बारे में इस कहानी में बताया गया है कि वो कि उसको जो अंतिम अध्याय दिया गया था फ्रेंच भाषा में। अब यहाँ से जो उनका फ्रेंच लैंग्वेज का जो लेसन था ना, ध्यान रखना वो लेसन किस लैंग्वेज का था, तो वो फ्रेंच लैंग्वेज का था, इस बात का भी ध्यान रखना। ये सारी चीज़ें चूंकि अपने सिलेबस हमने जब कवर किया था, चैप्टर पढ़ा था, उस समय आप लोगों ने पढ़ा हुआ अच्छी तरह से, बट फिर भी मैं फाइनल टच है तो हल्के सी चीजें एक बार याद दिला देता हूं। अब ये जो अल्सेस डिस्ट्रिक्ट था, यहाँ पे दो डिस्ट्रिक्ट के बात हुई, ध्यान रखना, अल्सेस एंड लॉरेन। तो ये जो घटनाक्रम तो जो था, स्कूल जो था वो अल्सेस में पड़ता था, और जब प्रसिया के द्वारा उसे अधिकार में ले, ले लिया गया, एनेक्स का मतलब होता है किसी को अधिकार में लेना ना, किसी को अपने कब्जे में कर लेना। तो जब प्रसिया के द्वारा जो कि बिस्मार्क के नेतृत्व में ये युद्ध हुआ था फ्रेंच और प्रशिया के बीच में, तो उसको जो है वो अल्सेस को अपने अधिकार में ले लिया गया था। और अल्सेस में पढ़ता था वो स्कूल, जिस स्कूल में पढ़ता था फ्रेंच नाम का एक आलसी लड़का। French is being replaced by German. अब उस फ्रेंच भाषा के स्थान पर चूंकि वो जर्मनी के अधिकार में आ गया था क्षेत्र, इसलिए वहां पे पढ़ाई जानी थी जर्मन भाषा as the language of instructions, making this the last lesson in French language and culture. तो ये फ्रेंच भाषा और फ्रांस की संस्कृति, कल्चर शब्द ध्यान रखना, एक प्रश्न यहाँ पे आगे आएगा। तो ये फ्रांस की भाषा और फ्रांस की कल्चर को जो है वो एक प्रकार से यहाँ पे, अ, पढ़, अ, हटा करके और उसके स्थान पे जर्मन भाषा पढ़ाई जानी थी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आगे, अ, थोड़ा सा हम इसके बारे में की पॉइंट जान लेते हैं ना, इसके हल्के से की पॉइंट क्या है। पहला है हेजिटेंट फ्रेंच, फ्रेंच हिचकिचा रहा था। क्यों हिचकिचा रहा था? Initially Franz is lazy and reluctant to go to school. आलसी था, लेट हो चुका था, पता ना पहली पहली लाइन में कहता है कि I was late that day for school. And फिर क्या था, वो स्कू-, स्कूल जाना भी नहीं चाहता था, थोड़ा सा रिलेक्टेंट था। And unaware of the significance of the day, और उस दिन के महत्व के बारे में भी उसे नहीं पता था, वो दिन उसके लिए कितना इंपॉर्टेंट था, क्यों कि वो लास्ट लेसन था, वो तो जब स्कूल गया तब उसे पता चला। दूसरा अनयूजुअल एटमॉस्फेयर। अब फिर बात यहाँ पे हुई है कि उस दिन का एटमॉस्फेयर कैसा था, दिन ब्राइट था और सारी चीजें देखे ना। He finds the school unusual quiet and crowded. जब वो स्कूल पहुंचा तो स्कूल में पूरा का पूरा वातावरण बिल्कुल असामान्य था, बहुत ज़्यादा भीड़ थी। With even old village villagers attending, यहाँ तक कि जो पुराने जो बच्चे थे गाँव के, जो बड़े हो चुके थे, जो बुजुर्ग लोग थे, वो भी गाँव के वहाँ पर उपस्थित थे। थर्ड है एम हैमेल्स सोलेमनेस, एम हैमेल की गंभीरता, एम हैमेल उस दिन कितने गंभीर थे। His teacher M Hamel dressed in his finest clothes, जो अपने सबसे अच्छे कपड़ों में उस दिन थे। Announce this the last French lesson, उन्होंने फिर कहा था ये मेरा अंतिम फ्रेंच भाषा का अध्याय रहेगा। और देखो इंपॉर्टेंस ऑफ फ्रेंच, अब यहाँ पे फ्रेंच लैंग्वेज के इंपॉर्टेंस के बारे में बताया है। अब मैं थोड़ा सा शॉर्टली आपको ये खाली पॉइंट पॉइंट बता देता हूँ, ठीक है। रिग्रेट एंड रियलाइजेशन, उसके बाद देखो फ्रेंच को पश्चाताप होता है और फिर वो वास्तविकता उस का अनुभव भी करता है, ठीक है। Franz now, uh, remorseful for neglecting his studies, अब उसे पश्चाताप होता है कि मैंने मेरी पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया। And understands the value of this language and culture, और अब अपनी संस्कृति और अपनी भाषा का महत्व उसे समझ में आता है।
नेक्स्ट है इमोशनल एंडिंग, और फिर अंत में जो एंडिंग होती है उसमें वीव ला फ्रेंस कहते हैं, वो हाथ हिलाते हैं और उनको जाने के लिए कह देते हैं। तो जो एंडिंग होती है वो भी बड़ी भावुकता के साथ होती है। The villagers actively participate in the in the, uh, in the lesson, highlighting their, uh, shared heritage and sorrow. M. Hamel, with a heavy heart, ends the lesson with a final message, Vive la France. France जिंदा जिंदा रहे ना, फ्रांस जिंदाबाद। तो इस तरीके से ये फाइनल लेसन जो है वो कंक्लूड होता है। अब हम करेंगे एक एक करके क्वेश्चंस। आइए शुरुआत करते हैं और देख लेते हैं इसके, अच्छा थीम देख लेते हैं, हल्की सी थीम देखो। इसकी थीम क्या है? लॉस ऑफ कल्चरल आइडेंटिटी, एक संस्कृति की पहचान का खोना। दूसरा है इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन, शिक्षा का महत्व। और तीसरा है पावर ऑफ लैंग्वेज, भाषा की ताकत। कहा था ना कि भाषा कितनी ताकतवर होती है कि जैसे मान लीजिए कि कुछ लोग जो अपनी भाषा से जुड़े हुए हैं तो उन लोगों को अगर जेल में डाल दिया जाए तो उनकी स्थिति कैसी होगी, जैसे किसी कैदी को जेल में डाल करके उस जेल की चाबी उसी को पकड़ा दी जाए, ले भाई तेरे जेल की चाबी। तो इस तरीके से भाषा का इम्पावर, भाषा की ताकत को समझाया गया था। अब रिग्रेट एंड एंड रिडेम्पशन, तो पश्चाताप भी होता है उन्हें। तो ये सारी चीजें यहाँ पे बताइए और इस तरीके से होता है चैप्टर अपना कंप्लीट। अब हम करेंगे एक एक करके क्वेश्चन, आप लोग अगर आता है तो आंसर देते जाइए। पहला प्रश्न है कि who wrote the last lesson, ये चैप्टर जो है, द स्टोरी जो है the last lesson, ये किसने लिखी, इसके, इसके राइटर कौन है? अल्फोंसे डोजेट है, यहाँ पे विक्टर ह्यूगो है, या फिर जूल्स वर्न है, या फिर गाय डी मोपासेंट है। तो अपना तो राइटर है भाई इस चैप्टर के अल्फोंसे डोजेट, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर वन का option number A is the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट है दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है कि where is the story set, ये स्टोरी कहाँ बनी है, मतलब कहाँ पे लिखी है, क्या घटनाक्रम था, क्या इलाका था, क्या जगह थी। तो ऑप्शन आएगा फ्रेंच था, या फिर जर्मनी, या फिर इंग्लैंड, या फिर रसिया। तो आप देखेंगे रसिया था नहीं, इंग्लैंड था नहीं, अब क्या जर्मनी हम कह सकते हैं? नहीं कह सकते, क्यों? एक्चुअल में वो फ्रांस का इलाका था, एक्चुअल में वो फ्रांसीसी क्षेत्र था, अल्सेस एंड लॉरेन, और ये प्रसिया और इसके बीच में जो युद्ध हुआ था उस दौरान घटनाक्रम का वर्णन किया गया है। तो उस फ्रांस के इलाके अल्सेस और लॉरेन पर जर्मनी ने कब्जा कर लिया था। फ्रांसीसी भाषा वहां पे बोली जाती थी, फ्रांसीसी लोग वहां पे रहते थे। तो ओवरऑल तो ये इलाका फ्रेंच का था। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन ए फ्रेंच। चलिए नेक्स्ट है दूसरा question number third, which language was banned in the region, उस क्षेत्र में कौन सी भाषा पर प्रतिबंध लगा दिया गया था कि अब वहां पर यह भाषा न बोल करके कौन सी भाषा बोली जाएगी। तो जर्मन भाषा बोली जानी थी, तो कौन सी भाषा पर प्रतिबंध लगाया था?
जर्मन भाषा पर, इंग्लिश पर, फ्रेंच पर या फिर स्पेनिश पर। तो देखो भाई, जो फ्रांसीसी भाषा वहां पे बोली जाती थी उस फ्रांसीसी भाषा पर प्रतिबंध लगा दिया गया था और नेक्स्ट डे से उन्हें जर्मन भाषा पढ़ाई जानी थी। तो राइट आंसर क्या है, किस पर बैन लगाया था? फ्रेंच भाषा पर बैन लगाया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए फोर, फोर क्वेश्चन क्या है कि why did Franz initially not want to go to school. शुरुआत में फ्रेंच जो है वो लड़का जो है वो स्कूल क्यों नहीं जाना चाहता था, क्या कारण था? ही हेटेड फ्रेंच, क्या वो फ्रांसीसी भाषा से घृणा करता था? ही हैड अनदर टास्क, या फिर क्या उसके पास कोई दूसरा काम था उस दिन? नंबर थर्ड है कि ही डिसलाइक्ड एम हैमेल, या फिर वो एम हैमेल को पसंद नहीं करता था इसलिए नहीं जाना चाहता था, या फिर he thought there would be a test, या फिर उसने सोचा कि आज क्लास में टेस्ट होगा क्योंकि एम हैमेल ने कहा था कि तुम्हें पार्टिसिपल्स पर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो इसलिए नहीं जाना चाहता था। तो करेक्ट आंसर है डी। याद रखिएगा कि उन्हें पार्टिसिपल्स पर प्रश्न पूछे जाने थे, एम हैमेल ने कहा था, और फ्रेंच कहता है कि मुझे उसके बारे में एक सिंगल वर्ड भी याद नहीं था, यानी मुझे कुछ भी याद नहीं है, तो इसीलिए पहली जो स्थिति थी इसको स्कूल नहीं जाने की वो ये थी। दूसरे और कारण क्या क्या थे अगर पूछा जाता है तो ध्यान रखना, दूसरे कारण ये थे कि उस दिन जो है वो दिन बड़ा ब्राइट था, वार्म था, है ना, कल आसमान जो है ना, स्काई जो है वो बिल्कुल क्लियर था। साथ ही साथ जो सोल्जर्स थे, जर्मन जो सोल्जर्स थे वो वहाँ पे ड्रिलिंग कर रहे थे, अपनी अपनी अभ्यास कर रहे थे ओपन फील्ड्स में, और साथ ही साथ जंगल के किनारे पक्षी चहचहा रहे थे। दिन बड़ा ब्राइट था, एटमॉस्फेयर बिल्कुल जो है वो उससे ऐसा था कि आज तो मैं बाहर आराम से दिन बिता लूँ, बट फिर उसने कहा नहीं मैं स्कूल जाऊंगा, और वो गया स्कूल। नंबर फाइव क्या है देखो, अगला है क्या है क्वेश्चन नंबर फाइव कि what was unusual about M Hamel's appearance. उस दिन एम हैमेल के अपीयरेंस यानी उसके उनके रंग रूप के बारे में क्या अनयूजुअल था, क्या अलग चीज थी जो हमेशा नहीं हुआ करती थी। ऑप्शन एक है कि he was he was casually dressed, कि उन्होंने कैजुअली का मतलब ऐसे आ, कोई भी कपड़े पहन रखे हो, जैसे पैंट है, टी शर्ट है, ट्राउज़र है, पाजामा आदि आदि, ऐसे जो कपड़े हैं ना वो पहन रखे थे। या फिर he wore his formal attire, या फिर उन्होंने अपनी औपचारिक ड्रेस पहनी थी। फॉर्मल अटायर का मतलब होता है ऐसी ड्रेस जो एक जो जो निश्चित होती है किसी विशेष कार्यक्रम के लिए या किसी आ, किस, मतलब एक शेड्यूल होता है, औपचारिक रूप से जो ड्रेस पहनी जाती है वो होती पहनी थी उन्होंने। या फिर ही वोर न्यू क्लोथ्स, या फिर उन्होंने बिल्कुल नए कपड़े पहने थे, क्या बिल्कुल सिला करके नए कपड़े तैयार करके पहने थे, या फिर ही वोर मॉर्निंग क्लोथ्स, या फिर उन्होंने दुख व्यक्त करने के लिए जो कपड़े पहने जाते हैं वो कपड़े पहने थे। तो देखो भाई राइट आंसर इसमें रहेगा B, he wore his formal clothes, formal attire. याद है ना आपको कि वो फॉर्मल ड्रेस में थे, जो ड्रेस प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन के दिन या फिर जो इंस्पेक्शन जब होता था उस दिन जो पहनी जाती थी वो ड्रेस पहने हुए थे, तो वो फॉर्मल अटायर था। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि छठा प्रश्न है कि what did M Hamel emphasize about French, वो फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में क्या जोर देते हैं। ऑप्शन एक है कि इट्स पावर फॉर डोमिनेशन, मतलब कि, अ, इसकी, अ, किसी दूसरे लैंग्वेज को दबा देने की इसकी ताकत, या फिर its link to science and progress, या फिर इसकी साइंस और उन्नति में इस, इस, इसकी जो, अ, इसका जो लिंक था, कनेक्शन था उसके बारे में, या फिर its beauty and connection to culture, या फिर इस भाषा बड़ी सुंदर थी, वर्ल्ड की द मोस्ट ब्यूटीफुल लैंग्वेज, और साथ ही साथ इस संस्कृति से जुड़ाव भाषा का या, या भाषा का संस्कृति से लगाव, उसके बारे में बात करते हैं, या फिर इट्स इवेंचुअल डिसअपीयरेंस। तो देखो भाई राइट आंसर रहेगा its beauty and connection to culture. तो ये दुनिया की उन्होंने कहा था French language is the clearest and the most beautiful language of the world. तो राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन 6। आप लोग आंसर देते जा रहे हैं ना, जो जो क्वेश्चन आपको आता है आंसर देते जाइए। एक एक चैप्टर हम कंप्लीट करते जा रहे हैं, कंप्लीट करते जा रहे हैं फटाफट से, बहुत जल्दी, क्योंकि अब अपने पास टाइम नहीं है। चैप्टर्स और इसके प्रो सेक्शन के भी कंप्लीट करेंगे, इसी तरीके से पोइट्री भी करेंगे और इसी तरीके से हम करने वाले हैं अपनी विस्टास बुक को भी। कोशिश करूंगा कभी टाइम मिला तो दिन में 2 चैप्टर भी हम करेंगे तभी कवर कर पाएंगे, क्योंकि अब हमारे पास टाइम इतना नहीं है, हमें कंपोजिशन भी करना है और ग्रामर भी करनी है, रिवीजन। हालांकि हम पहले ग्रामर कंप्लीट कर चुके हैं, कंपोजिशन के काफ़ी टॉपिक हम पहले कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट देखो यहाँ पे क्या है कि why did villagers attend the last lesson. अब उस दिन गांव के लोग भी वहां उपस्थित थे, तो विलेजर्स ने वो जो है वो दिन, उस दिन क्लास क्यों अटेंड करी थी, उनका क्या कारण था? To mock the M. Hamel, to learn French one last time, to support the German, uh, regime and to attend a special ceremony. तो वही कारण ये था कि अब लास्ट डे था ना, तो चलो कम से कम इतने दिन हमने हमारी लैंग्वेज फ्रेंच नहीं पढ़ी, तो आज तो अंतिम अवसर है हमारे पास पढ़ने के लिए, आज तो पढ़ लें, तो इसीलिए वो गए थे स्कूल। और साथ ही साथ वो उस, जो अपना टीचर थे एम हैमेल, उनके प्रति अपना सम्मान प्रकट करने के लिए भी गए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला देखिए आठवां है। आठवां क्वेश्चन है कि how are symbols used to convey the message. अब ये संदेश देने के लिए, इस कहानी की शिक्षा देने के लिए क्या सिंबल्स जो है वो इसमें यूज किए हैं, क्या प्रतीक इसमें यूज किए हैं इस कहानी का संदेश देने के लिए। ऑप्शन एक है, अ, स्कूल हाउस सिंबलाइजेस फ्रीडम, कि वो स्कूल का जो वातावरण था, स्कूल की जो बिल्डिंग थी वो स्वतंत्रता को दर्शाती है। ऑप्शन दो है कि फ्रेंच लैंग्वेज सिंबलाइजेस ट्रेडिशन, या फिर फ्रेंच भाषा जो है अपनी परंपरा को दर्शाती है, या फिर एम हैमेल सिंबलाइजेस रेजिस्टेंस, या फिर एम हैमेल वहां पे एक प्रतिरोध के, अ, की ताकत है, प्रति, का प्रतीक है, या फिर ऑल ऑफ द एबो। तो देखो इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा ऑप्शन डी। ये सारी कंडीशंस जो है वो बताती हैं कि जो है, ए, मतलब सिंबल यूज किए गए हैं क्या दिखाने के लिए, संदेश देने के लिए, मैसेज देने के लिए। क्वेश्चन नंबर 9 है क्वेश्चन नंबर नाइन है देखो कि what is the main theme, main theme explored in the story. इस कहानी में जो मुख्य संदेश दिया गया वो क्या संदेश है? एजुकेशन से इंपॉर्टेंस, शिक्षा का महत्व बताया गया है, या फिर फ्रेंच लैंग्वेजेस ब्यूटी, या फ्रांसीसी भाषा की सुंदरता की बात करी है, या फिर कल्चरल आइडेंटिटी लॉस, या फिर संस्कृति का जो नुकसान हो रहा है यहाँ पे फ्रांसीसी संस्कृति का नुकसान, उसकी बात हो रही है, या फिर ऑल ऑफ द अबव, या उपयुक्त सभी। तो देखो राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का भी उपयुक्त सभी, क्योंकि जो जब, जब इन्होंने कहा ना कि ये लास्ट लेसन है, तो अचानक से फ्रेंच के मन में भी और बाकी सब लोगों के मन में भी ये भाव आया कि अरे हमने हमारी लैंग्वेज क्यों नहीं सीखी। फ्रांस कहता है कि मुझे अभी थोड़ी देर पहले तक जो मेरी किताबें बोझ लग रही थी वही किताबें अब उसे पुराना मित-, उसकी पुरानी मित्र बन गई कि अरे वो हमारे पुराने मित्र, हमने हमारा ध्यान क्यों नहीं दिया। तो यहाँ पे एम हैमेल कहते हैं कि देखो भाई इसके लिए तुम अकेले दोषी नहीं हो, इसके लिए मैं भी दोषी हूँ कि मैं तुम्हें काम पर लगा देता था। तुम्हारे परिवार के लोग भी दोषी हैं कि वो तुम्हें स्कूल न भेज करके तुम्हें खेतों में और मिलों में काम करने के लिए भेज देते थे, और तुम स्वयं भी दोषी हो कि तुम भी जो है वो पढ़ना नहीं चाहते थे। तो एजुकेशन के महत्व के बारे में भी बात करिए। यहाँ पे फ्रांसीसी भाषा की सुंदरता, उसकी क्लियरेस्टनेस के बारे में भी बात हो रही है, और साथ ही साथ संस्कृति से जो जुड़ाव होता है, अपने देश की संस्कृति, अपनी प्राचीन गौ-, जो गौरवशाली अपना इतिहास होता है उससे जुड़ाव भी होता, तो ये सारी चीजें वहां पे क्लियर हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दसवां प्रश्न है कि what did Franz understand by the story's end. इस कहानी के अंत में फ्रेंच जो है वो क्या समझ पाया? ऑप्शन ए के हिज टीचर्स डेडिकेशन, वो अपने शिक्षक के समर्पण को समझ पाया कि भाई पिछले 40 वर्षों से यहाँ पे एम हैमेल उन्हें पढ़ा रहे थे, तो कितनी लगन से उन्होंने पढ़ाया, अब उसे उसके दिमाग में वो भाव आया था। The value of his cultural heritage, अब देखो यहाँ पे जब पता चला कि कल से उन्हें जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी और यहाँ पे फ्रांस का जो कुछ भी है वो सब कुछ हटा दिया जाएगा, एजुकेशन हटा दिया जाएगा, फ्रांस का वहाँ पे, अ, उसकी लैंग्वेज पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा, स्कूल सारे डिस्ट्रिक्ट जो है वो दोनों बदल करके अब जर्मन हो जाएंगे। तो अपनी संस्कृति का खोना, अपनी संस्कृति के बारे में भी उसे पता चला। And regret for not taking study seriously, और आज तक उसने कभी, अ, जो है वो, अ, स्टडी को, अपने अध्ययन को गंभीरता से नहीं लिया था, ये चीज़ भी उसे पता चले। तो राइट आंसर ऑप्शन है इसका all of the above, correct answer है ऑप्शन डी, ठीक डी है। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, in which country is the story set, ये कहाँ पे बनी हुई है? तो ये फ्रेंच में बनी हुई है, ठीक है। अब देखो बच्चों, अब देखो बच्चों बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, तो एक काम करते हैं, मैं आपको लास्ट जो इसके लघुत्तरात्मक प्रश्न है वहां पे ले चलता हूं। वो प्रश्न कैसे हैं, किस तरीके से पूछे जाएंगे, क्योंकि ये ब-, अ, बहुत ज़्यादा है क्वेश्चंस, तो ये अपन आज तो नहीं कर पाएंगे, नेक्स्ट कभी टाइम मिलेगा तो इन्हें जरूर कर लेंगे। अब देखिए बड़े प्रश्न कैसे आएंगे, तो यहाँ पे देखो आप, हम करेंगे यहाँ पे, हाँ ये क्वेश्चन देख लेते हैं।
बीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो क्या लिखा हुआ है कि describe the background in which the last lesson of Alphonse Daudet has been set. तो ये जो स्टोरी है the last lesson, ये जिस कंडीशन में लिखी गई उसके बारे में बताइए, थोड़ा उसका बैकग्राउंड बताइए, वो परिस्थितियाँ बताइए जिस जिस कंडीशन में लास्ट लेसन लिखा गया। तो देखो भाई बच्चों कि यहाँ पे आपको लिखना है, देखो इसी तरीके से क्वेश्चंस आएंगे, इसी तरीके से आप, आपको इंग्लिश में लिखना पड़ेगा। अब कई बच्चे ऐसे हैं जैसे रोज़ कमेंट करते हैं, कई बार बच्चों के कॉल भी आते हैं, सर इंग्लिश में लिखें कैसे, ये समझ में नहीं आता। तो आप ओवरऑल एक समझिए ना, वो स्टोरी पूरा खाका आपके दिमाग में होना चाहिए, प्रश्न क्या पूछा गया और आंसर क्या देना है। तो आपने जब हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं लास्ट लेसन, तो वहां पे देखो जो अबाउट the lesson दिया हुआ है, अध्याय के बारे में जो चीज़ दी गई है उसमें uh, सारी चीज़ें दी गई कि भाई ये कहानी कब लिखी गई थी, क्या घटनाक्रम था, किसके बीच में युद्ध चल रहा था, कौन से नदी क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया जर्मनी ने, आदि आदि। तो वही चीज़ें आपको लिखनी है और एक एक लाइन लिखते जाइए, धीरे धीरे लिखते जाइए, बिल्कुल कवर हो जाएगा। तो कैसे लिखेंगे, ऐसे शुरू करना कि the last lesson is set in the days of the Franco Prussian war 1872-71। ठीक है, ये 1870-71 के दौरान जो फ्रांस और प्रशिया के बीच में जो युद्ध हुआ था उस युद्ध का वर्णन इसमें किया गया है। French was defeated by Prussia. अब ये यहाँ पे हुआ क्या था कि इस युद्ध में फ्रांस जो है वो प्रशिया के द्वारा हरा दिया गया था और प्रशिया जिसे एक्चुअली वो जर्मनी था, जर्मनी और तीन चार जो क्षेत्र थे वो मिला करके और बिस्मार्क के नेतृत्व में जो है ये, ये जो है वो लड़ा गया था युद्ध। By an order from Berlin, German language was imposed on the French speaking districts of Alsace and Lorraine. <clears throat> अब घटनाक्रम क्या हुआ था कि इस युद्ध में जब फ्रांस की हार हुई तो बर्लिन जो कि जर्मनी की राजधानी थी वहां से एक ऑर्डर प्रसारित हुआ था कि इन दोनों डिस्ट्रिक्ट्स में अब जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। तो ये भी आपको लिखना है कि एक ऑर्डर पारित हुआ था और वो ऑर्डर बुलेटिन बोर्ड पे आपने देखा जब फ्रेंच स्कूल जा रहा था तो काफी लोगों की भीड़ थी और उस भीड़ वो भीड़ जो पढ़ रही थी तो फ्रेंच कहता ना कि पिछले दो वर्षों से हमारी सारी बैड न्यूज जो है वो यहीं से मिली थी। The last lesson describes how a teacher in Alsace, M. Hamel, his students and the villagers react to this shocking news. अब इस कहानी में ये बताया गया है कि वो जो न्यूज़ आती है तो उसके बाद में उस गांव के बच्चे और साथ ही साथ उसके टीचर एम हैमेल और गांव के जो विलेजर्स हैं, बूढ़े जो बड़े लोग हैं, वो सभी किस तरीके से रिएक्ट करते हैं, किस तरीके से प्रतिक्रिया देते हैं, इस सारी घटनाओं का वर्णन इस चैप्टर the last lesson में किया गया है। तो ऐसे आपको आंसर लिखना है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला देखो प्रश्न क्या लिखा हुआ है, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि what changes did the order from Berlin cause in school that day. उस दिन स्कूल में क्या परिवर्तन हुए, किसके द्वारा? वो जो बर्लिन से आदेश आया था उस आदेश के बाद। आदेश क्या आया था कि आ, कल से जो है वो यहाँ पे जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी, ये ऑर्डर आया था। तो क्या-क्या परिवर्तन हुए थे स्कूल में, सोचो। तो देखो कि the order from Berlin caused a great dismay in the school that day. तो बर्लिन से जो आदेश आया था उस आदेश ने उस दिन स्कूल में बहुत सारी चीजें बदल दी थी। It's, it upset all the students, सभी विद्यार्थियों को अपसेट कर दिया। M Hamel the class teacher was greatly agitated. जो टीचर थे एम हैमेल वो भी बहुत ज़्यादा, अ, एक प्रकार से कह सकते हैं उग्र हो गए थे। नाउ ऑनवर्ड्स, अब के बाद आगे से the schools of Alsace and Lorraine would teach only German. और ऑर्डर में ये भी लिखा था कि इस आदेश के बाद में यहाँ पे ओनली केवल जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी अल्सेस और लॉरेन दोनों डिस्ट्रिक्ट्स के स्कूल्स में। It was their last lesson in French, इसीलिए ये फ्रांस, फ्रांस, फ्रेंच भाषा का इनका अंतिम अध्याय था। From the next day they would be taught the language of their new master, और आगे से उनके नए मालिक जर्मनी की भाषा जर्मन इनको पढ़ाई जाएगी, ऐसा ऑर्डर आया था। और ऐसा सब कुछ वहां पे प्रतिक्रिया हुई थी, बदलाव हुआ था। ये सारी कंडीशंस उस दिन स्कूल में हुई थी। अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है कि what did Franz see when he passed in front of the town hall on the way to school. अब आप वो, वो सारी कंडीशंस याद करो कि जब फ्रेंच स्कूल जा रहा था और अपने रास्ते जाते वक्त जब वो टाउन हॉल के बाहर सामने से गुजरा तो वहां पे क्या दृश्य उसने देखा था, उसका वर्णन करना है। तो वही देखो हम देखेंगे कि Franz, Franz passed the town hall on his way to school. वो स्कूल जा रहा था तो टाउन हॉल के सामने से गुजरा। There was a great crowd in front of the bulletin board. तो उसने देखा कि बुलेटिन बोर्ड के सामने बहुत ज्यादा भीड़ थी। For the past two years all their bad news had come from there. अब वो सारी चीजें याद करता है, इतनी भीड़ है, और फिर वो कहता है कि पिछले दो वर्षों से हमारे लिए जो बुरी खबरें आई है वो बिल्कुल इसी बुलेटिन बोर्ड से मिली है, हमें यहीं से प्रसारित हुई थी। क्या थी बुरी खबरें? देखो कि, अ, युद्ध में हारा जाना और जो उसके कमांडिंग ऑफिसर्स थे, सीओस थे, उनके ऑर्डर्स, है ना, और कोई ड्राफ्ट वगैरह कोई होता था, तो ये सारी चीजें इनको पिछले दो सालों में यहीं से मिली थी और आज भी मतलब यहाँ पे भीड़ है तो कोई ना कोई ऑर्डर आया है। The people great, the people generally, generally thronged there to hear the latest news. Actually लोग वहां पे क्या इतनी भीड़ इकट्ठी क्यों होती थी उस बुलेटिन बोर्ड पे? कोई ना कोई लेटेस्ट क्या खबर आई है ये जानने के लिए लोगों की भीड़ वहां पे लगती थी। On that day they were eager to know about the latest order that had come from जर्मनी। तो उस दिन भी जो है वो बर्लिन से, उस दिन भी वो है जो है कि भाई बर्लिन से लेटेस्ट ऑर्डर क्या आया है, नया आदेश हमारे लिए क्या आया है, ये जानने के लिए लोग वहां पे इकट्ठे हुए थे। तो ये दृश्य जो है वो बुलेटिन बोर्ड के सामने उस दिन था जब फ्रेंच अपने स्कूल के, स्कूल की ओर जा रहा था। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how was the scene in the school in the morning of the last lesson different from the other days. अब आप, आप, आपको बताना है कि जब वो स्कूल गया तो दूसरे दिनों के, की तरह उस दिन विद्यालय में अलग चीजें क्या थी, दूसरे दिनों से भिन्न उस दिन सब कुछ अनयूजुअल क्या था, क्या था स्कूल में, वो बताना है। तो एवरीथिंग वाज अनयूजुअल कि जैसे रोज जो है वो वहां पे हसल एंड बसल हुआ करता था, बच्चे शोरगुल करते थे, बाहर से ही उन्हें सुना जा सकता था। आज ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, बिल्कुल शांत था, जैसा संडे मॉर्निंग को विद्यालय हुआ करता है वैसी शांति थी। और वहां पे दूसरी सबसे विचित्र बात थी कि एम हेमेल जो है वो अपनी फॉर्मल यूनिफॉर्म में थे, और भी विचित्र बात थी कि गांव के बड़े बुजुर्ग लोग भी उस दिन क्लास की पिछली जो बेंचें थी वहां पे बैठे थे। तो ये सारी चीजें जो है वो परिवर्तन हुआ था। तो क्या लिखना है कि the scene in the school was different from that of other days. School का पूरा सीन विद्यालय के दूसरे दिनों की बजाय बिल्कुल भिन्न था। The usual hustle and bustle of the morning hours was totally absent. सामान्यतया स्कूल में जो शोरगुल हुआ करता था, हसल एंड बसल का मतलब होता है शोरगुल होना, वो उस दिन बिल्कुल भी नहीं था, पूर्ण रूप से शांति थी। It was their last lesson in French. ये फ्रांसीसी भाषा का उनका अंतिम अध्याय था। German was going to be imposed on their, on them from next day. अगले दिन से उनके ऊपर जर्मन भाषा थोपी जानी थी। Hence all students and even the village elders had gathered there. इसीलिए वो सारे विद्यार्थी और साथ ही साथ गांव के जो विलेजर्स थे, बड़े लोग थे, वो भी वहां पे इकट्ठे हुए थे। Everybody was shocked and stunned. तो प्रत्येक व्यक्ति ह-, ह-, एक प्र-, अ, एक प्रकार से कह सकते हैं चकित था, अचंभित था, चौकन्ना था और काफी सीरियस भी था। ठीक है, चलिए ये हुआ ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन। 24 है कि how did M Hamel give the shocking news to the students and the villagers and with what effect. अब बताइए कि एम हैमेल जो क्लास टीचर थे, उन्होंने, अ, लैंग्वेज जो टीचर थे, उन्होंने क्या शॉकिंग न्यूज बच्चों को और गांव के बड़े लोगों को दी थी और क्या प्रभाव पड़ा था। तो हमें पता है कि the new order from Berlin shocked, uh, and stunned even the village elders. उन्होंने कहा कि बर्लिन से, ए, वो जो बर्लिन से जो ऑर्डर आया था ना, उस ऑर्डर ने इन सभी लोगों को एक प्रकार से अचंभित कर दिया था, आघात पहुंचाया था।
They sat on the back benches of back benches to show their respect to M Hamel. इसीलिए वो गांव के लोग एम हैमेल के प्रति अपना सम्मान प्रदर्शित करने के लिए स्कूल की जो बैक बेंचेस, क्लास की जो बैक बेंचेस थी, पिछली जो सीटें थी, वहां पे बैठे थे। क्यों सम्मान प्रदर्शित करने के लिए कि पिछले 40 वर्षों से, अब ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि पिछले 40 इयर्स से एम हैमेल ने यहाँ पे अपनी सेवाएं दी थी और अब एम हैमेल को यहाँ से जाना पड़ेगा क्योंकि अब वो यहाँ पे नहीं पढ़ा सकते, अब अब यहाँ पे जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। तो ये सा-, ये उनके एम हैमेल के प्रति सम्मान प्रदर्शित करने के लिए लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए थे। M Hamel spoke in grave and gentle tone, बड़ी गंभीर और विनम्र आवाज में वो बोले। He made it clear that it was their last lesson in French. All the school of Alsace and Lorraine would, would teach only, uh, teach only in German. तो उन्होंने कहा एम हैमेल ने कि भाई ये हमारा अंतिम अध्याय होगा, अल्सेस और लॉरेन डिस्ट्रिक्ट के जितने भी स्कूल्स हैं उन सब स्कूल्स में अब केवल जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। ठीक है, और देखिए अंतिम क्वेश्चन है आज की इस क्लास का, इंग्लिश का चैप्टर फर्स्ट का, क्या क्या लिखा है कि how does M Hamel pay a tribute to the French language. M Hamel ने फ्रांसीसी भाषा के प्रति अपना सम्मान कैसे प्रदर्शित किया? तो देखो, M Hamel declared that French was the most beautiful language of the world. M Hamel ने ये कहा कि फ्रांस, फ्रांसीसी भाषा दुनिया की सबसे सुंदर भाषा है। It was the clearest and the most logical of all language. उन्होंने ये भी कहा कि ये बिल्कुल क्लियर है, स्पष्ट भाषा है और साथ ही साथ दुनिया की सबसे लॉजिकल तार्किक भाषा भी है। He asked the people to guard it among themselves and never forget it. उन्होंने लोगों, बच्चों से, लोगों से ये कहा था, जो गांव के लोग उपस्थित थे उनसे, कि आप अपनी मातृभाषा की रक्षा करिए और कभी इसे भूलिए मत। उन्होंने आगे कहा था, as long as people are hold fast to their language they have the key to freedom. उन्होंने कहा था कि जो लोग अपनी मातृभाषा से जुड़े हुए हैं तो वो बिल्कुल स्वतंत्रता से जुड़े हुए हैं। ये बात भी उन्होंने कही थी कि जैसे जेल में डालना चाबी वाली घटना आप सबको याद है, वो कहा था। तो बच्चों ये थी हमारी आज की फर्स्ट, ये हालांकि The Last Lesson है फ्रेंसीसी भाषा का, बट अपनी थी फर्स्ट क्लास, ये थी अपना पहला चैप्टर था इंग्लिश का। और इसी तरीके से एक एक चैप्टर हम बिल्कुल कवर करेंगे। आप इसमें क्या सुझाव देना चाहेंगे, आप क्या पढ़, सुझाव मतलब आप, आपको क्या पढ़ना है, आप किस तरीके से कौन सा टॉपिक पढ़ना चाहेंगे। मैं यहाँ पे एवरीडे पर दिन हम एक एक चैप्टर इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। आपका सारा का सारा कोर्स एग्जाम से पहले बिल्कुल कंप्लीट करवाने की मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा। आप लोग लगातार पढ़ते रहिए। और ये जो हम ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चंस करेंगे, है ना, ये, इसके बाद इस प्रकार के बड़े क्वेश्चंस भी करेंगे। थोड़ा सा एग्जाम, जो चैप्टर होता है उसके बारे में हल्का सा अपन जानेंगे समरी, ताकि एक बार आपका रिवाइज हो जाएगा पूरा, आपको दिमाग में जो चीज़ें विस्मृत हो जाती है अगर आप टाइम टाइमली रिविजन नहीं कर पाते हैं तो वो एक रिविजन भी हल्का सा अपना हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे करके हम सारा का सारा ही चैप्टर्स कवर करेंगे। अब मैं आपको बता दूं कि इसका क्या हुआ है कि हमने एक प्लेलिस्ट बनाई है, है ना, इसकी मैं एक प्लेलिस्ट बना देता हूं। ठीक है, प्लेलिस्ट, तो ये प्लेलिस्ट में आपको जो है ना ये सारे जो चैप्टर हैं इस प्लेलिस्ट में चैप्टर फर्स्ट से लेकर के और सारे के सारे चैप्टर्स आपको मिल जाएंगे। ठीक है, क्योंकि ये तो फर्स्ट है और आने वाले जो सारे चैप्टर्स हैं इस रिवीजन क्लास के, इस कैप्सूल सीरीज के, वो सारे के सारे इसी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा हमारे कंप्लीट कोर्सेज भी हैं, जैसे हिंदी कंपलसरी का हमारा कंप्लीट कोर्स है, इसी तरीके से इंग्लिश कंपलसरी का हमारा पूरा कोर्स है। ये कोर्स ओनली निन्यानवे निन्यानवे रुपये के हैं। एक कोर्स जिसमें इसके नोट्स पीडीएफ के रूप में मिलेंगे आपको, वहाँ पे वीडियोस भी मिलेगा, एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चंस हैं, ऑब्जेक्टिव प्रश्न, टेस्ट सीरीज भी हैं। ठीक है, ये ओवरऑल क्लास जिसमें कंपोजिशन, हिंदी में ग्रामर, सब कुछ यहाँ पे शामिल किया हुआ है। इसके अलावा अगर आप आर्ट्स के स्टूडेंट हैं तो हमारे पास ज्योग्राफी का कोर्स है, हिस्ट्री का कोर्स है, पॉलिटिकल साइंस का हमारा कोर्स है। साथ ही साथ ये जो सब्जेक्ट है इनके कंप्लीट कोर्सेज भी हैं। और ओनली अगर आप नोट्स चाहते हैं तो केवल ग्यारह रुपये में हम नोट्स भी अवेलेबल कराते हैं। ये सारी चीज़ें आपको हमारे इस ऐप में मिलेगी। आप देख रहे हैं ये लोगो जो आपको दिखाई दे रहा है, ये हमारा ऐप है, Education Rise नाम से है, E D U C A T I O N, Education Rise, R I S E. ये प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं और अगर प्ले स्टोर पे आपको वैसे मिल जाएगा अगर राइट स्पेलिंग आप लिखते हैं तो, और या फिर आप हमारा नंबर नोट कर लीजिए nine zero seven nine six double two nine eight nine. इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको हमारे ऐप की लिंक मिल जाएगी, हमारे कोर्सेज की लिंक मिल जाएगी, प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल सबकी लिंक मिल जाएगी। आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे हमारी जो लाइव क्लासेस होती हैं वो लाइव क्लासेस हम आपके साथ उसकी लिंक शेयर करेंगे और बाकी हमारी जो रेगुलर क्लासें होती है वो भी आपको मिल जाएगी। हमारी जो रेगुलर क्लास है मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। रेगुलर क्लास का हमारा टाइमिंग इस तरीके से रहता है। रेगुलर क्लास का हमारा टाइमिंग इस तरीके से रहता है कि सुबह जल्दी में आपको साढ़े पाँच बजे, साढ़े पाँच बजे जो है वो अर्ली इन द मॉर्निंग आपको हिंदी कंपलसरी की क्लास मिलती है। हिंदी अनिवार्य की अपनी क्लास होती है, उसमें हम, उसमें भी हम चैप्टर वाइज एक एक चैप्टर जैसे इंग्लिश में भी पढ़ा उसी तरीके से पढ़ते जा रहे हैं। हालांकि उसमें हमने काफ़ी चैप्टर्स पढ़ लिए हैं, उसकी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, सारी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे सात बजे जो है वो इंग्लिश की, इंग्लिश की क्लास आती है एवरी डे सात बजे इंग्लिश कंपलसरी की। फिर शाम को साढ़े छः बजे अपनी जो है वो हिंदी साहित्य की क्लास आती है। तो या तो हिंदी साहित्य या फिर वहाँ पे जो है वो हिस्ट्री, इतिहास, ये दोनों में से एक क्लास एवरी डे वहाँ पे रहती है। ठीक है, उसके बाद फिर सात बजे अपनी होती है राजनीति विज्ञान की लाइव क्लास होती है और आठ साढ़े आठ बजे जो है वो जियोग्राफी की अपनी लाइव क्लास जो है वो होती है। तो ये क्लासेस का टाइम रहता है। ठीक है, इसी तरीके से हम आपके बिल्कुल एग्जाम तक लगातार आपकी हेल्प करते रहेंगे। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.